नमस्कार, तो आज है सैफ अंडर 19 का फाइनल। अब देखिए, सबसे पहले तो सैफ अंडर 19 के फाइनल की जब मैं बात कर रहा हूं, देखिए isl की बात मैं बाद में करने वाला हूं, क्योंकि मुझे पता है कि कल जो फिर से हुआ है वही वही चीज Parthib Gogoi वाली बात तो मैं बाद में करने वाला हूं। लेकिन अभी मैं अंडर 19 सैफ कप का फाइनल है भाई आज, और Pakistan वर्सेस india, मतलब एक वो वाली राइवलरी जो एक दूसरे गेम में देखी जाए तो इतनी बड़ी राइवलरी है कि बिल्कुल देश बंद हो जाता है। लेकिन खासकर ऐसे जो football की बात आती है वहां पर उसको उतना तवज्जो नहीं दिया जाता है, तो ठीक है, लेकिन हम तो देंगे तवज्जो। अब देखिए, कई हमारे जो फैंस हैं वो अक्सर एक बोलते हैं कि क्या वही सैफ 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 है ना, वही सैफ। अरे तो भाई देखो, ऐसा है कि भारतीय football टीम अब जहाँ खेलेगी वहाँ सपोर्ट तो करना ही पड़ेगा ना। वो सैफ में खेले या सी एफ ए में खेले या डब्ल्यू एफ एफ में खेले या फिर एशिया कप में खेले या एशियन गेम्स में खेले, भारतीय football टीम है तो भारतीय football टीम मतलब आपका मेरा धर्म बनता है सपोर्ट करना। तो अंडर 19 सैफ कप, क्योंकि देखिए अभी अपना टाइम है कि भाई हम ये सब टूर्नामेंट तो वन साइडेड, मतलब वन साइडेड जीते कम से कम ये वाले तो, लेकिन अभी आप देख सकते हैं इसमें भी हमने थोड़ा बहुत स्ट्रगलिंग तरीके से गए, पेनाल्टीज नेपाल के अगेंस्ट देन अभी यहाँ पहुंचे हैं। अब देखिए Pakistan के अगेंस्ट मैच है तो हाइप थोड़ी सी तो बनाओ यार, थोड़ी सी तो बनाओ, कम से कम थोड़ी तो बनाओ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम Pakistan टीम को जानने की अगर कोशिश करें, क्योंकि अभी कई लोग ऐसे बोल रहे हैं कि यार Pakistan फाइनल में आ गई है, Pakistan वन बहुत खतरनाक टीम है, ऐसा कई सोच रहे होंगे Pakistan फाइनल में आ गई ना। अब देखिए Pakistan कैसी टीम है आपको बता दूं, Pakistan जो है बहुत जा-, एक, एक डिफेंसिव टीम मैं समझता हूं, because अगर वो यहाँ तक जैसे पहुंचे फाइनल तक, कोई बहुत गोल स्कोर कर करके नहीं पहुंचे। उन्हें देखो नेपाल के अगेंस्ट एक बूम वाला गोल मारा था उनके एक प्लेयर ने, मतलब दूर से खतरनाक वाला वो एक गोल। बाकी फिर मालदीव्स के अगेंस्ट देखा जाए उनका, तो मालदीव्स के अगेंस्ट एक कीपर की भी थोड़ी सी मिस्टेक और डिफेंसिव मालदीव्स की मिस्टेक, और वहां पे एक अच्छा रन, एक बॉल निकली थी और वहां पे Pakistan के प्लेयर ने गोल मारा था, वो भी एंडिंग एंडिंग में, ठीक है। और भूटान के अगेंस्ट जो उन्होंने सेमीफाइनल खेला है उसमें तो ड्रॉ किया था और फिर पेनाल्टीज हुई और उसमें जीते हैं। और वहीं पर हमारी टीम देखिए, हमारी टीम की अटैकिंग साइड हमारी टीम बहुत अच्छी अटैकिंग देखिए, गोल वोल वगैरह हमने मारे हैं बाकायदा। बांग्लादेश को हमने नेस्तनाबूद किया, हमने भूटान को नेस्तनाबूद किया, फिर नेपाल के अगेंस्ट हमारा थोड़ा वन वन हो गया था, फिर उसके बाद हमने पेनाल्टीज में उनके अगेंस्ट जीता। तो मतलब कि हमारी टीम का अटैकिंग साइड बहुत अच्छा है और Pakistan जो है वो डिफेंस बहुत अच्छा कर रही है। तो वो कहते हैं ना कि अच्छा डिफेंड करके आप टाइटल जीत जाते हो, तो ऐसे कुछ स्ट्रेटेजी उनके कोच ने लगाई कि अच्छा डिफेंड करो, ठीक है। तो लेकिन मैं समझता हूँ जिस टाइप से हमारी टीम के प्लेयर्स का पोटेंशियल है, अभी देखिए कई ऐसे, आ, जो हमारे फैंस है वो कोचेस, जो कोच है हमारे शुभेंदु साहब, उनके ऊपर सवाल उठा रहे थे कि ये सब्स्टिट्यूट नहीं करते हैं, ये नहीं करते हैं, इनकी टैक्टिक्स जो पुरानी वाली लॉन्ग बॉल वाली टैक्टिक्स यूज कर रहे हैं, है ना, डायरेक्ट। देखिए हमारी एक है कि हमारी एकदम है ना डायरेक्ट गोल वाली अप्रोच है, अटैकिंग अप्रोच है हमारी। अब वो लॉन्ग बॉल वाली थोड़ी सी टैक्टिक्स ऐड हो जा रही है, तो वो कुछ स्ट्रेटेजी रही होगी पर्टिकुलरली, हो सकता है कुछ मैचेस के हिसाब से। मुझे लगता है कि Pakistan के अगेंस्ट हो सकता है कुछ अलग स्ट्रेटेजी हो, because वो टीम तो बहुत डिफेंसिव खेलेगी, तो उसमें का है कि लॉन्ग बॉल तो, तो हेडर करके निकाल ही देंगे, तो कुछ है ना दूसरी स्ट्रेटेजी हो सकती है उस मैच के लिए।
तो थोड़ा सा सब्र रखिए इस मैच के लिए, देख लेते क्या होता है। तो देखिएगा जरूर शाम को पांच बजे, हम वॉच अलॉन्ग तो वैसे भी करने ही वाले हैं। तो ये रही बात अंडर नाइनटीन सैफ कप फाइनल की। और, अ, एक्साइटमेंट मुझे नहीं पता आप में कितना है, मुझ में तो एक्साइटमेंट, और मैं तो बिल्कुल इसको भाई लग के देखूंगा, मजा करूंगा, आप भी देखिएगा। और इसके बाद हम बात करते हैं isl की। तो isl की तो बात मैं करूं तो उससे आपको पता है कि कल जो मैच हुआ है चेन्नई का और नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड का, भाई पागल कर दिया है। मतलब कि सबसे पहले देखो, सबसे पहले अगर चेन्नई की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट की तो हम बहुत लंबी बात करती है हमेशा, चेन्नई की थोड़ी सी बात करते हैं। भाई चेन्नई देखो, मैंने पहले भी कहा था चेन्नई इस सीजन वो टीम नहीं है कि वो टाइटल अप्रोच वाली, ये इस सीजन उनकी टीम बनेगी, अगले सीजन अच्छा कर सकती है, ऐसी वाली टीम है, या आधे सीजन उनकी टीम थोड़ा प्रिपेयर होगी, इस टाइप की टीम है। क्योंकि बहुत ज़्यादा कुछ कुछ उनके पास एकदम न्यू साइनिंग्स है, बहुत ज़्यादा मतलब बहुत हाईली एक्सपीरियंस उनके पास जो indian प्लेयर्स की बात करें वैसे नहीं है, अच्छे की प्लेयर्स उनके निकल चुके हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। और अभी आपने नॉर्थ ईस्ट के अगेंस्ट क्या देखा, वो बहुत कुछ अच्छा करने की कोशिश करते हैं, लेकिन एंड प्रोडक्ट, एंड प्रोडक्ट में जो है वहां पे बहुत तकलीफ है चेन्नई को। इवन उनके भी चांस बने थे, चांस उनके भी बने थे, लेकिन वही है फाइनल थर्ड प्रॉब्लम, बहुत बड़ी प्रॉब्लम। अब यही जो चीज है फाइनल थर्ड प्रॉब्लम, इसको थोड़ा सा नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड ने सॉर्ट आउट किया है। सबसे पहले तो Parthib Gogoi, Parthib Gogoi भाई मतलब ये एकदम जान निकाल के मानेगा ऐसा भाई, इतने क्लास गोल पिछले मुंबई सिटी के अगेंस्ट देख लो, ये वाला गोल देख लो, मतलब ये बंदा अपनी खुद की, खुद की एबिलिटीज पे गोल करके दिखा रहा है, ये बात है। और देखिए इनकी भाई जो नेस्टर, नेस्टर पिछले मैच में आपने देखा नेस्टर कितने एफर्ट डाल रहे थे, ट्राई कर रहे थे, इस मैच में भी नेस्टर ने कितने एफर्ट डाले। एक हालांकि उनका एक, एक असिस्ट मिल गया उनको फाल्गुनी, और हाँ फाल्गुनी भाई का फर्स्ट गोल हो गया isl का, क्या बात है, और इतना अच्छा गोल हुआ यार, वो जो बिल्डअप था वाला, मतलब एक बॉल निकली है उस पर इतना अच्छा असिस्ट है, मतलब बहुत ही मजा आ गया। कल, कल मैं कल देखो नॉर्थ ईस्ट का कल मैं गेम देख रहा था तो मुझे एक्चुअली में लग रहा था कि यार ये जो कोच है ना, ये बेनाली, ये सचमुच यार ये है इधर है ना, ये टैक्टिशियन जो बोलते हैं ना वो है, जो प्लेइंग खेल रही थी उसमें आप देखो भाई पीछे जो जुबैको इनको मिला है भाई, मतलब एक अलग लेवल के भाई, वो एक लीडरशिप क्वालिटी जो उनके पास आई है ना, वो मैं कह सकता हूँ कि एक लीडरशिप जो उनको मिली है डिफेंसिव साइड, तो डिफेंसिव साइड आप देख सकते हैं कितना सही खेलते हैं यार, मतलब नॉर्थ ईस्ट सब अच्छी हो गई। और मिड में तो फिलिप अट्टू वगैरह है ही, बिमामर है ही, कोई दिक्कत ही नहीं, फाल्गुनी आगे अटैकिंग खेल लेते हैं भाई। इनकी टीम भी अब ऐसा लग रहा है कि यार नॉर्थ ईस्ट है ना इस सीजन फैंस को करेगी और खुश। लेकिन एक, एक, एक मुझे एक थोड़ा सा एक वो है कि भाई यार फैंस इतने कम क्यों आ रहे हैं नॉर्थ ईस्ट के, जो हमारी नॉर्थ ईस्ट की फैन फॉलोइंग है ये तो अच्छी होना चाहिए। तो अब तो जीत भी रही है, है ना, अब तो जीत गई मैच, इतना अच्छा खेल रही है चेन्नई के अगेंस्ट, तो थोड़ा फैन फॉलोइंग थोड़ा और बड़े इंक्रीज हो वहां पे ना स्टेडियम में। ऐसे तो बहुत फैन फॉलोइंग है नॉर्थ ईस्ट की, लेकिन स्टेडियम में भी आए तो थोड़ा मजा आया। और, और देखिए एक और चीज मैंने नोटिस करी है कि मतलब नोटिस क्या करी, आपने भी करी हो नोटिस, कि भाई मतलब सेकेंड हाफ में जो एंडिंग में जो चेन्नई जो गई है भाई, मतलब इतना डिमोटिवेशन भाई, अलग लेवल का, अलग लेवल का डिमोटिवेशन।
कि फिर बाद में उनके भाई जो कीपर है, कीपर भी भाई इंजर्ड हो गए और बाद में अंकित भाई थोड़ी टाइम के लिए गोलकीपर बने, उनका गोलकीपिंग का करियर स्टार्ट ही हुआ था कि असीर भाई ने उनका करियर ही खत्म कर दिया। <laughs> तो वो एक अलग ही चीज़ थी भाई, क्या कल जो ये गोल, कल के तीनों गोल्स मैं बोल सकता हूँ, कल के तीनों गोल्स बहुत बहुत मतलब तीनों गोल्स बहुत ही खतरनाक हुए थे। अब देखिए गेम प्ले अगर आप बोलेंगे ना गेम प्ले, तो मैं ऐसा समझता हूँ कि नॉर्थ ईस्ट जो है, नॉर्थ ईस्ट अभी सब चीज़ें सही कर रही है। इवन मुंबई सिटी के अगेंस्ट भी दे प्लेड वेरी वेल, मतलब मुझे तो उनका गेम पसंद आया था। मुंबई सिटी के अगेंस्ट भी, चेन्नई के अगेंस्ट भी काफ़ी अच्छा खेले। अटैकिंग साइड अब वो बहुत अच्छा हो चुके हैं। जो अटैकिंग साइड ही तो होती है थोड़ी दिक्कत, क्योंकि देखो आप गोल अगर एक एक भी कंसीड करते हो लेकिन अटैकिंग साइड आप कर नहीं रहो, देन आप पूरा मैच आपके हाथ से निकल जाता है। तो यहाँ पे क्या है कि अटैकिंग उनकी अच्छी हो चुकी है अभी, और क्योंकि मिड से भी उनको थोड़ा अच्छा सपोर्ट मिल जा रहा है। आगे एक प्लेयर होता ना कि एक चलना चाहिए, तो प्लेयर चल रहा है, वाली एक बात है। अभी तो मैं तो अभी ये बोलता हूँ कि नॉर्थ ईस्ट भाई भी अटैकिंग साइड तो फॉरेन प्लेयर के ऊपर भी डिपेंडेंसी नहीं है। अभी तो Parthib Gogoi स्कोर निकाल रहे हैं ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तो हमारे लिए एक वो है भाई कि एक अच्छा साइन है कि हमारा indian प्लेयर गोल मार रहे हैं। कल तो तीनों indian स्कोरर, तो वो बात मुझे ज़्यादा अच्छी लगी। और देखिए चेन्नई की भाई, चेन्नई को तो अभी मेरे को ऐसा लगता है कि देखो चेन्नई का सब सही है भाई, एक्सपीरियंस प्लेयर कुछ कुछ जो फॉरेन प्लेयर्स है वो तो अच्छी है, यंग indian प्लेयर्स आया है उनका मैं बोल सकता हूँ कि हाँ ठीक है, लेकिन एंड प्रोडक्ट में अगर आप थोड़ा सा काम कर लें, फिनिशिंग पे काम कर लें, तो इवन गोल मिल सकते थे, है ना, चेन्नई को भी गोल मिल सकते थे। तो वही है कि विंटेज चेन्नई की एक मांग थी, एक वो थी है ना कि एक्सपेक्टेशन जब स्टार्ट हुआ था, साइनिंग्स हो रही थी कि अब विंटेज चेन्नई बनेगी, कुछ प्लेयर्स आएंगे। हाँ, और जॉर्डन मरे का ना खेलना ये भी थोड़ा सा खला है चेन्नई को। तो कुछ कुछ चीज़ें हैं जो बिल्कुल खली है। अब यहाँ पे ये मत बोल देना कि रहीम अली होते तो शायद जीत जाते, अब कोई ऐसा बोल भी सकता है, मेरे को तो नहीं पता, तो ठीक है। लेकिन आप, आप क्या कहना चाहेंगे, मतलब इस मैच को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे? आपने क्या चेन्नई, देखो नॉर्थ ईस्ट के साइड से तो मुझे पता है आप सब पॉजिटिव बात ही बोलने वाले हो, है ना, मुझे पता है, लेकिन आप जो है चेन्नई के साइड से क्या बोलना चाहेंगे, मैं ये आपसे जरूर जानना चाहूंगा, तो आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।